नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम धनु लगन के जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसे रहने वाला है उसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए मुड़ते हैं विषय की ओर। विषय है आज धनु लगन के लिए अगस्त का महीना कैसे रहने वाला है। तो सबसे पहले हम धनु लगन के जातकों के लिए इनके लग्नेश की बात कर लेते हैं। लग्नेश जो होता है देवगुरु बृहस्पति लगन भाव का और चतुर्थ भाव का स्वामी बनता है और इस समय देवगुरु बृहस्पति आपके तीसरे स्थान में संचार कर रहे हैं। तो थर्ड हाउस में जब शुभ ग्रह जाता है तो अस्त हो जाता है, खासकर देवगुरु बृहस्पति थर्ड हाउस में जाके आपके अस्त हो गए हैं, क्योंकि ये नवम भाव से सप्तम भाव है। तो यहाँ कहीं ना कहीं जो है इसके शुभ गुणों में थोड़ी कमी देखी जा रही है। देवगुरु बृहस्पति थर्ड हाउस में अपने पूरे बल और से आपको अपना प्रभाव नहीं दे पा रहे हैं, इसीलिए आप थोड़ा सा अपने प्रोफेशन में या अपनी लाइफ में थोड़ी संघर्ष की स्थिति सी देख रहे होंगे। लेकिन ये समय आपका बदलने वाला है। जैसे ही गुरु देवगुरु बृहस्पति वक्री स्थिति से मार्गी स्थिति में आएंगे तो ये आपको शुभ परिणाम लाएंगे। लेकिन अभी अगस्त महीने की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अभी आपको जो है वो स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने का समय है, क्योंकि ये थोड़ा पाचन शक्ति में आपकी कमी कर रहा है। जठराग्नि जो है वो देवगुरु बृहस्पति आपकी कम कर रहा है, तो इसलिए पाचन शक्ति जो है वो थोड़ी इस महीने आपकी कम रहने वाली है। यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति आपको पुरुषार्थ करने के लिए कहेगा, उद्यमी बना रहा है, है ना। तो ये उद्यम व पुरुषार्थ करने का समय है। यहाँ पर ज़्यादा आराम करने का या सोचते रहने का नहीं है, आपको कार्य करते रहना है, उसका परिणाम आपको शुभ मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर के गुरु बृहस्पति जो कह रहा है वो एक संघर्ष के बाद आपको कार्य सिद्धि दिलाएगा। संघर्ष की स्थिति बनी हुई है और तृतीय स्थान में ये आपको देश विदेश में यात्राओं के अवसर प्रदान कर रहा है, ठीक है। और उसके साथ साथ मैंने आपको कहा कि जो लोग लेखन से जुड़े हुए हैं या संपादक हैं, है ना, पब्लिशिंग से जुड़े हुए हैं, टीचिंग से हैं, वकालत है, उन कार्यों में देवगुरु बृहस्पति सफलता दिलाता हुआ नजर आ रहा है। तो मोटे तौर पर हम समझे तो देवगुरु बृहस्पति आपको ये कह रहा है कि आप पुरुषार्थ कीजिए, मतलब एफर्ट्स डालिए, आप अभी थोड़ा रिजल्ट्स की तरफ मत देखिए, आप कर्म करते रहिए, लेकिन आपकी उसके बाद संघर्ष के बाद कार्य सिद्धि अवश्य होगी। इसके रिजल्ट आपको फ्यूचर में बहुत अच्छे मिलेंगे। तो आप बस अभी आप परिश्रम में लगे रहिए और फिर देखिए आपको बाद में क्या परिणाम मिलेंगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बुध ग्रह की, जो है वो युवराज जिसको कहा जाता है। तो इस महीने जो जो आपका बुध है वो तीन राशियों में संचार करना है, कर्क राशि में, सिंह राशि में और आपकी कन्या राशि में, जो कि आपके अष्टम भाव में, नवम भाव और दशम भाव में। दशम भाव में तो स्वग्रही हो जाएगा और वहाँ पर जाकर के भद्र महापुरुष योग भी बनाएगा आपकी जन्म कुंडली में। तो बहुत शुभ स्थिति इस महीने जो है वो बुध की वजह से आपको मिलने वाली है।
अष्टम भाव में कहते हैं कि जो बुध आता है तो ये आपको अतुल धन प्राप्त करवाता है, मतलब धन प्राप्ति के अवसर क्रिएट करेगा। और ख़ास करके जो अघोषित इनकम होती है, जैसे ब्लैक मनी जिसको कहते हैं, तो इस तरह का पैसा या अर्न अर्न मनी जो होगी वो इस तरह का पैसा कहीं ना कहीं आपको देवगुरु बृहस्पति अष्टम भाव में दिला रहा है। और इस दौरान जो होगा आप अपने जो अपने परिवार के लिए धन अर्जन के लिए लगे रहेंगे, मतलब घर परिवार के लिए आपको परिश्रम से धन अर्जन करना पड़ेगा। इस समय ये कंडीशंस बनी हुई है। गुप्त तरीके से धन अर्जन मैंने आपको बतलाई दिया। अच्छा, जब नवम भाव में जाएगा तो यहाँ पर व्यक्ति में ना संगीत के प्रति, साहित्य के प्रति हो गया, इस तरह की रुचि बढ़ती है, या ज्योतिष हो गया, योग हो गया, प्राणायाम, इस तरह की चीज़ें व्यक्ति ज़्यादा करने लगता है जब बुध नवम भाव में जाएगा। उसके अलावा जैसे बिजली से कार्य से जुड़ा हुआ, क्योंकि मंगल भी वहाँ पर है, तो जो बिजली के कार्य से जुड़े हुए हैं, कंप्यूटर्स हो गया आपका, अकाउंटेंसी हो गया, इंजीनियरिंग होगा, इस तरह के जो विषय हैं इसमें आपकी कुशलता बढ़ती जाएगी और आपको यहाँ से इस तरह के कार्यों से लाभ के अवसर प्राप्त होते हुए नजर आएंगे। अब दशम भाव में जब ये जाएगा, दशम भाव में स्वग्रही हो जाएगा और मैंने कहा भद्र महापुरुष योग यहाँ बनाएगा, तो यहाँ पर आपको सरकारी क्षेत्र में कहीं ना कहीं सफलता दिला रहा है, प्रोफेशन में आपके राइज करेगा, व्यवसाय जो करते हैं, व्यापारी हैं, उनको बहुत अच्छा समय, वाणिज्य के हिसाब से बहुत अच्छा है, आपको ये उच्च पद प्रतिष्ठा दिला देगा बुध यहाँ पर ला करके, ठीक है। और उसके अलावा धन प्राप्ति की आपको अवसर क्रिएट करेगा, है ना। जितने ज़्यादा अवसर आप यहाँ देखेंगे मल्टीटास्किंग हो जाएंगे, पैसा आपको बहुत ज़्यादा कहीं कहीं जगह से मिलता हुआ नजर आएगा। तो बुध का गोचर भी बहुत अच्छा है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सूर्य की। तो सूर्य जो होता है वो आपका भाग्य स्थान का स्वामी होता है और सूर्य जो है वो इस समय नवम भाव में संचार करेगा आपका, और आपका दशम अष्टम भाव में संचार करेगा और नवम भाव में संचार करेगा। तो नवम भाव में जब सूर्य होता है तो व्यक्ति को धार्मिक प्रवृत्ति का बना देता है, और क्योंकि खुद जो सूर्य है वो नियमों का पालन करता है, समय पे उदय होता है, समय पे ही अस्त होता है, तो व्यक्ति में जो है वो धार्मिक प्रवृत्ति बढ़ जाती है, कानून का, नियमों का वो जानकार इस समय बनता है और उसका पालन करता है, अनुशासन से उसको मानने वाला व्यक्ति बन जाता है। जो सिस्टम है गवर्नमेंट के या समाज के जो भी है, उन नियमों का वो पालन करता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको ये उच्च प्रतिष्ठा या दिला रहा है, साधन संपन्न आपको ये व्यक्ति, व्यक्ति को ये बना देगा। सूर्य की स्थिति जो है वो अष्टम भाव में और नवम भाव में है। पिता का आपको सहयोग प्राप्त होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और जो खासकर विदेशों में बसे हुए लोग हैं उनका भाग्य उदय होता हुआ नजर आ रहा है, वहाँ उनके भाग्य में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है। लॉन्ग टर्म आप प्लानिंग कीजिए, कोई लंबी आपने जो अगर कोई प्लानिंग करनी है तो वो आपकी सफल होती हुई नज़र आ रही है। और व्यक्तित्व जो है आपको भाग्यशाली बनाता हुआ नजर आ रहा है, भाग्य आपका इस समय अवश्य साथ देगा। तो आप जो है वो सूर्य की आराधना कीजिए, सूर्य को अर्घ देते रहिए और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करते रहिए। अब बात करते हैं हम आपके शुक्र ग्रह की। तो शुक्र जो है वो दो राशि में संचार करेगा, एक तो आपका सिंह राशि में और उसके बाद में ये आपका कन्या राशि में चला जाएगा शुक्र 16 अगस्त को।
तो नवम भाव में शुक्र जो है वो आपको परिश्रम के बाद भाग्योदय के इंडिकेशंस दे रहा है, क्योंकि शत्रु राशि में, सूर्य की राशि में गया है तो परिश्रम करना पड़ेगा। तो इस महीने का मूल मंत्र परिश्रम ही है। और उसके अलावा जो जो जिनका विवाह हो गया है तो विवाह के बाद जो है ये पत्नी या ससुराल पक्ष से धन प्राप्ति और लाभ के अवसर दे रहा है, वहाँ से आपको सहयोग प्राप्त होगा आपके ससुराल से इस महीने, ठीक है। और विभिन्न साधनों द्वारा आपको धन संपत्ति ये प्रोवाइड करेगा शुक्र की जो स्थिति बनी हुई है। अच्छा, इस समय आपको शत्रु थोड़ी हानि पहुंचाने की चेष्टा कर सकते हैं, तो आपको उससे भी सजग रहने की जरूरत है। और जो इसका फोर्थ हाउस पे एस्पेक्ट है, यहाँ से जब आपका शुक्र का होगा तो वो आपको यहाँ माता हो गया, भूमि हो गया, आवास हो गया, ठीक है, वाहन सुख, ये सभी तरह के सुख आपको प्रोवाइड करता हुआ शुक्र नजर आएगा। तो शुक्र की स्थिति भी अच्छी बनी हुई है। मंगल की बात कर लेते हैं तो मंगल अपनी मित्र की राशि में, सूर्य की राशि में आपके भाग्य स्थान में संचार कर रहा है। तो यहाँ पे व्यक्ति को धार्मिक प्रवृत्ति का बना देता है। धर्म हो गया, ज्योतिष हो गया, योग हो गया, मंत्र हो गया, अनुष्ठान, यज्ञ, इस तरह या गूढ़ विषयों के प्रति व्यक्ति में रुचि बढ़ जाती है। उसके कार्य सिद्ध होते हैं। अगर वो ये कार्य करता है तो उसके भाग्य में कहीं ना कहीं बढ़ोतरी होती हुई नजर आती है। और यहाँ पर व्यक्ति को स्वयं के पुरुषार्थ से, क्योंकि मंगल जो है वो पुरुषार्थ करने वाला प्लेनेट है, थर्ड हाउस में ये आपका उच्च का होता है, तो वहाँ पराक्रम करने के लिए कहता है। तो भाग्य में भी आपको ये भाग्य स्थान में आने पर भी पुरुषार्थ के द्वारा भाग्य वृद्धि के अवसर क्रिएट करेगा। तो आप एफर्ट्स करते रहिए, भाग्य आपका साथ देगा। और इसकी पंचमेश क्योंकि आपका नवम भाव में गया है तो विशेष भाग्य आपका उदय होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि त्रिकोण भाव का स्वामी त्रिकोण में गया है तो ये बहुत अच्छा राज, मतलब ये बहुत अच्छा योग बनता है पराशरी नियमों के अनुसार। तो यहाँ पर विशेष लाभ व भाग्य उदय के अवसर ये आपको मंगल इस महीने क्रिएट करता हुआ नजर आ रहा है। तो उसके बाद हम बात करते हैं आपके शनि की। तो शनि जो है वो आपके द्वितीय भाव में संचार कर रहा है। तो इस समय व्यक्ति में जो होता है ना वो स्पष्टवादिता हो जाती है, क्योंकि सेकंड हाउस हमारी वाणी का स्थान है, तो व्यक्ति स्पष्टवादी हो जाता है। तो जो सही बात है वो आप इस समय दौरान सही बात कहेंगे। और कई बार इसकी वजह से आपके घर परिवार में या आर्थिक स्थिति में कहीं ना कहीं दिक्कतें क्रिएट करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाता है आदमी इस समय। और उन्नति जो है वो आपकी जो है परिश्रम और संघर्ष के बाद ही दिखाई दे रही है। आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा इस समय। भूमि मकान, क्योंकि थर्ड एस्पेक्ट, इसका जो थर्ड एस्पेक्ट आपके फोर्थ हाउस में है, तो भूमि मकान वाहन इस तरह का सुख आपको दिला रहा है। नया मकान आपको खरीदने का अवसर ये क्रिएट कर रहा है, ठीक है। और इस समय आपको जो है अपने लक्ष्य के प्रति निष्ठावान और समर्पित रहने के लिए कह रहा है। तो ये समय जो है वो आप अपने लक्ष्य के लिए एक तरफ से उसको निर्धारित कीजिए और उसके प्रति आप बढ़ते रहिए, क्योंकि इसके जो रिजल्ट्स होंगे वो आपको आने वाले समय में बहुत अच्छे रूप से मिलेंगे। तो आप अपने लक्ष्य के प्रति जो भी है आप उसके पीछे लग जाइए और उसके प्रति प्रयासरत रहिए, ठीक है।
उसके अलावा आपको लघु हो गया या लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी शनि आपको यहाँ कराता हुआ नजर आ रहा है, जो बाद में आपकी सफल हो जाएंगी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं छाया ग्रह जो आपके राहु और केतु है। तो राहु और केतु तीन अगस्त को अपना नक्षत्र चरण चेंज कर लेंगे। राहु अपना रोहिणी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो मेष नवांश में चला जाएगा, तो जो कि आपके सिक्स्थ हाउस में राहु है। तो यहाँ पर आपको शत्रुओं पर विजय विजय दिला रहा है। आपकी बुद्धि और चातुर्य से आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करते हुए नजर आ रहे हैं। शत्रु आपके सामने कोई टिक नहीं पाएगा, अगर होगा तो वो ख़त्म हो जाएंगे। आपकी पीठ पीछे वो आपका कोई बुरा अगर कोई सोचता होगा तो उसका जो है वो नाश होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन उसके अलावा आपके मातुल या मामा पक्ष में थोड़ी सी जो है वो उनके सुखों में कमी दर्शा रहा है राहु की ये स्थिति। और जैसे मैंने कहा इसने मेष नवांश में है तो आपके पंचम भाव में भी इसका इफेक्ट देखा जा सकता है। तो वहाँ पर बच्चों के प्रति जो है वो आपका राहु जो है वहाँ पर कोई ना कोई शुभ समाचार वहाँ से लेकर के आएगा। आकस्मिक धन लाभ आपको वहाँ दिला सकता है। लॉटरी शेयर सट्टा में अगर आप पैसा लगाते हैं तो वहाँ से भी ये आपका मेष नवांश पर जाने पर कुछ ना कुछ लाभ जरूर देगा। उसके बाद हम बात करते हैं केतु की। तो केतु अनुराधा नक्षत्र के तृतीय चरण में संचार कर रहा है और अब ये तुला नवांश में आपके आ जाएगा और तुला नवांश जो है आपका एकादश स्थान जो उपचय हाउस है वहाँ पहुँच गया है। तो लेकिन जो इसकी स्थिति है वो आपके द्वादश भाव में है, तो द्वादश भाव में कहीं ना कहीं आपके स्वास्थ्य में कमी दर्शा रहा है। तो आप स्वास्थ्य के प्रति सजग रहे। मैंने कहा कि जठराग्नि आपकी इस समय इस महीने थोड़ी कम है तो पाचन शक्ति थोड़ी कम हो सकती है। और उस दौरान और इसके अलावा जो है आपका, क्योंकि केतु वहाँ गया है तो व्यक्ति को तर्क कुतर्क करने की जो है वो आदत उसकी बढ़ जाती है। तो थोड़ा आर्ग्यूमेंट्स करने से आप यहाँ बचे, नहीं तो आपका धन का नाश होता हुआ नज़र आ रहा है। और उसके अलावा जो है जो लोग अभिनय से जुड़े हुए हैं, वकालत हो गया, चिकित्सा क्षेत्र से जुड़े हैं, अध्यापन के क्षेत्र से जुड़े हैं, उनको ये सफलता दिला रहा है केतु आपका द्वादश भाव में जाकर के। और क्योंकि केतु यहाँ मोक्ष स्थान भी माना जाता है तो व्यक्ति में धर्मपरायणता यहाँ बढ़ती हुई नजर आएगी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe the channel. Thanks for watching the video.